बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम लेक्चर नंबर 27 MTH501 का डिस्कस करने जा रहे हैं। तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले जो भी मेंबर वीडियो पर नए हैं, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो टॉपिक हमारे पास एप्लीकेशन टू Difference Equations का है। तो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर के अंदर हम fundamental property of linear algebra की इक्वेशंस हैं उनको डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें सबसे पहले उसने लिखा है जी रिसेंटली डिस्क्रीट और डिजिटल डाटा, ठीक है, has been preferable as compare to continuous data के। तो ये जो डिस्क्रीट डाटा क्या होते हैं, तो आइए मैं आपको इसका बताता हूँ जी कि डिस्क्रीट टाइम सिग्नल्स क्या है। उसने कहा जी कि let S is a space of a discrete time signal. A signal in S जो है function can define only the integer. अब इसके अंदर वो क्या आ रहा है कि आपके पास एक फंक्शन होता है डिस्क्रीट टाइम सिग्नल के अंदर, जिसमें आपके पास जो इंटीजर होते हैं ना, जिसे आप विजुअलाइज कर सकते हैं सीक्वेंस नंबर के साथ, जिसे उसने वाई के ब्रैकेट में यहाँ पे जो नज़र आ रहा है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, किस तरह से हम इसके अगर उसको इसको समझना चाहें तो ये क्या मतलब है जिसका, तो let's suppose मैं अगर आप लोगों से कहूँ कि आपके पास एक मरीज़ है जी, आपने उनका टेम्परेचर नोट करना है, तो आपने टेम्परेचर को फर्दर अभी नोट किया तो उसका कुछ टेम्परेचर आ रहा है, फिर आप कुछ देर बाद करते हैं टेम्परेचर, <coughs> उस वक्त उसका टेम्परेचर कुछ और आ रहा है, फिर आप कुछ देर बाद और टेम्परेचर उसका नोट करते हैं तो आपको टेम्परेचर का आंसर कुछ और आ रहा है। तो ये कंटिन्यूसली चेंजिंग नहीं होगी, ठीक है। आपने जब चेक किया उस वक्त उसकी चेंजिंग है, आपने जब चेक किया उस वक्त उसकी चेंजिंग है। डिस्क्रीट डाटा में यही होता है कि आपके पास मुसलसल चेंजिंग नहीं है, आप कभी चेंज ले रहे हैं अचानक से, मतलब कि कोई कभी उसका क्या टेम्परेचर है, कभी उसका क्या टेम्परेचर है। तो हम इसको एक विजुअलाइज सीक्वेंस नंबर के साथ इसे लीनियरली इक्वेशंस के साथ डिस्क्राइब करते हुए इसको फाइंड आउट करते होते हैं। ये मैंने आपको सिंपल एग्जांपल दी है। इस तरह से हम बहुत सी टर्मिनोलॉजीज इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो फिजिक्स हो, इकोनॉमिक्स हो, ठीक है। <coughs> बहुत से आपके पास साइंस के सब्जेक्ट हैं जहाँ पे हम डिस्क्रीट डाटा को लेते हैं उनके सीक्वेंस के हिसाब से, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा प्रेफरेबल इस्तेमाल किया, मतलब कि उसको हम करते हैं कि एज़ कंपेयर टू हम किसी चीज़ को कंटिन्यूसली कैलकुलेट करें, हम उसको डिस्क्रीटली कंटिन्यूस जो है वो मेजर करते हैं। तो इस तरह से ये हमारे पास एज अ प्रेफरेबल जो है वैल्यू होती हैं एज़ कंपेयर टू अनदर के। चूँकि टॉपिक हमारे पास एप्लीकेशन का है तो इसमें हमने जो है इसके एप्लीकेशन को समझना है, ठीक है। और देखें यहाँ पे जो उसने y naught, y one, y two लिखा है, ये वही मतलब है कि आपने किसी भी पॉइंट पे लिया और उस वक्त उसकी ये वैल्यू है, फिर आपने किसी पॉइंट पे लिया तो उसकी वो वैल्यू हो। तो ये क्या है, ये डिस्क्रीट वैल्यू होती हैं और सीक्वेंस के हिसाब से चलती हैं, ये visualize in the integer number के साथ आपको शो हो रही होती हैं, ठीक है। और the term Y के, जिसमें के less than zero either assume to be a zero, यानी फ़र्ज़ करें मैं आपसे कहता हूँ जी कि आपने किसी भी पॉइंट के लिए या किसी भी चीज़ के लिए या कोई अपने फ्रीक्वेंसी अगर आप देख रहे हैं, इस पॉइंट पे देख रहे हैं, मतलब इस टाइम पे देखेंगे फ्रीक्वेंसी कुछ और है किसी चीज़ की, फिर आपने अनदर टाइम पे देखा उस वक्त फ्रीक्वेंसी कोई और है। <coughs> अब जो आपके पास ज़ीरो से लेस का मतलब होता है कि जो चीज़ें आप लोगों के लिए गुजर चुकी हैं ना, वो आप लोगों के लिए मायना नहीं रखती, वो आप लोगों के लिए यहाँ पे ज़ीरो हो जाती हैं डिस्क्रीट डाटा के अंदर। हम कंटिन्यूसली में ऐसा नहीं होता, वो वहाँ पे पिछली सीक्वेंस भी देखते होते हैं कि ये कैसे आ रहा है, किधर को जा रहा है, क्या हो रहा है। डिस्क्रीट डाटा में हम ऐसी चीज़ नहीं देखते कि अब हमारा काम जो होता है वो मौजूदा के लिए होता है, जो चीज़ आगे आने वाली है उनके लिए होता है। तो इसमें जो k less than zero either assume to be a zero, हम उसे ज़ीरो भी ले सकते हैं, ठीक है, वो हमारे लिए गुजर चुकी होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट उसने एग्जांपल में कहा जी क्या क्रिस्टल क्लियर साउंड जो है कम जो कम्पैक्ट इसके अंदर player are produce from this musically has sampled at the rate of that forty forty hundred, ठीक है, फोर्टी थाउजेंड जो है और one hundred time per second at each measurement amplitude of the musical signal is recorded at the number. तो स्टूडेंट अब यही चीज़ है ना कि आपके पास इस तरह से एक चीज़ साथ में साउंड चल रहा होता है, ठीक है, साथ में ही म्यूज़िक, मतलब कि जो आदमी बोल रहा है, सॉन्ग गा रहा है, वो चीज़ चल रही है, पीछे से बैकग्राउंड में म्यूज़िक भी दिया होता है, ऐसे ही है। तो क्या होता है जी कि आप किसी भी टाइम पर <coughs> उन दोनों को कंपेयर कर रहे होते हैं। तो बेसिकली ये जो डिफरेंस ऑफ इक्वेशन है ना, आप उनकी और इनकी सीक्वेंस का डिफरेंस ले रहे होते हैं। ये एग्जांपल में भी यही बताना चाह रहा है कि अगर उसकी फ्रीक्वेंसी किसी भी रेट पर उसकी अगर कुछ है, अनदर रेट पे उसकी कुछ होगी, तो ये बेस के बैकग्राउंड के जो म्यूज़िक होते हैं ना, इनकी फ्रीक्वेंसी जो है वो कंपेयर की जाती है, डिफरेंस देखा जाता है इनमें। तो ये एग्जांपल भी जो है उसी से रिलेटेड हमारे पास है जिसमें वाई की सीक्वेंस इस्तेमाल होती है। यहाँ पे उसका लिखने का मतलब भी यही है कि यहाँ पे वो सीक्वेंस है इस्तेमाल होती है जिसमें हम कंपेयर करते हैं किसी दो चीज़ों को, ठीक है। फिर उसमें कहा जाता है जी लीनियर अलजेब्रा जो है, sorry linear independence in the space of S signal, इसको अगर हम मैथमेटिकली लेके आए तो कहता है जी simply notation we consider a set of the only three signal in S say U K, V K and W K. अब ये लाइन यहाँ पे ख़त्म नहीं होती students, that are the linear independent. कब? जब इसमें अगर हम स्केलर चीज़ के साथ कम्बिनेशन लें, C one, C two, C three, इनके साथ अगर हम C one U K, C two V K और सी थ्री we के अगर इक्वल टू ज़ीरो है तो ये लीनियर इंडिपेंडेंट होते हैं। उस वक्त जिसमें सी भी ज़ीरो हो, सी टू भी ज़ीरो हो, सी थ्री भी ज़ीरो हो, ठीक हो गया। फॉर ऑल पॉजिटिव इंटीजर ये सी आपके कुछ भी हो सकते हैं, ज़ीरो भी हो सकते हैं, ठीक है। तो for all k is equal to zero, तो स्टूडेंट हम जब भी इस तरह की लीनियरली इंडिपेंडेंट स्पेस के या डिस्क्रीट वैल्यू को देते हैं, फिर हम इसे के is equal to पहले ज़ीरो के लिए चेक करेंगे, फिर इसको वन के लिए, फिर के प्लस वन या के प्लस टू, इस तरह से हम उनको कंपेयर करते होते हैं। लाइक यहाँ पे देख सकते हैं कि यू के में यू के प्लस वन, बाकी सीक्वेंस में वैसे ही प्लस वन हो रहा है, फिर यू के प्लस टू, फिर वी के प्लस टू, <coughs> इस तरह से आपकी ये कंपेयर्ड वैल्यू जो है, जहाँ पे हमने सिर्फ के की जगह पे प्लस वन और प्लस टू को पुट करके दो इक्वेशंस बनाई हैं, ठीक है, जिसको हम लीनियरली कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं कि यू वी के डब्ल्यू के, फिर के plus one, V के प्लस वन, डब्ल्यू के प्लस वन, इसी तरह से जो लास्ट लाइन में है वो हमारे पास यू के प्लस टू, वी के प्लस टू और डब्ल्यू के प्लस टू। अगर आप <coughs> इनको मल्टीपल करते हैं फिर आपको आंसर वही मिल जाता है। इक्वल टू ज़ीरो में हमें ये क्या शो कर रहे हैं, एक तो जो होमोजीनियस को शो करवा रहे हैं, दूसरा हमारे पास यहाँ पे हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट भी होते हैं, ठीक है। <coughs> स्टूडेंट्स यहीं पे उसने एक और चीज़ भी बताई है हमें, ये जो कोफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स के जो है ना कसरूती मैट्रिक्स कहलाते हैं, ये सिग्नल <clears throat> जिसमें हम ये कहते हैं कि जब हमारे पास यू के, वी के, डब्ल्यू के, ये जितने भी हैं ना, ये हमारे पास <coughs> कसरूटियन होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो के की वैल्यू है यानी इन्वर्टिबल होते हैं। इन्वर्टिबल होते हैं मतलब का इसका कि जो आप इसका मैट्रिक्स बनता है ना ये वाला, इसका इन्वर्स एग्जिस्ट करता होता है, यानी कि मैं कह सकता हूँ कि ये नॉन सिंगुलर होते हैं, इनके डिटर्मिनेंट इक्वल टू ज़ीरो नहीं होते, ठीक है। हम एग्जाम्पल की तरफ आते हैं जी। उसने कहा जी वेरीफाई that one की पावर के माइनस टू की पावर के एंड थ्री की power k are a linearly independent signal, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आइए मैं आपको सबसे पहले कसरूती मैट्रिक्स बनाता हूँ इनका। तो ये कैसे होता है, मैंने अभी आपको बताया था कि हम सबसे पहले उसे लिखते हैं, फिर के की जगह पे के प्लस वन, थ्री कॉन्सिक्यूटिव नंबर लेते होते हैं, फिर के प्लस वन के बाद के प्लस टू की लाइन सारी जिस तरह जहाँ जहाँ पे के है वहाँ वहाँ पे के प्लस वन और के प्लस टू पुट करके आपने रॉ मैट्रिक्स बनाते जाना है। लाइक आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कि जहाँ पे के था वहाँ पे के प्लस वन के लिए मसावत बनी है, सॉरी रॉ बनी है, फिर के प्लस वन के लिए, फिर के प्लस टू के लिए। तो स्टूडेंट्स ये जो रॉ ऑपरेशन के थ्रू हम यहाँ पे देख सकते हैं, हमने स्टार्टिंग कहाँ से लेना है, हमने के को ज़ीरो पुट करना है। जैसे हम के को ज़ीरो पुट करेंगे तो किसी भी चीज़ की पावर जो ज़ीरो होती है स्टूडेंट्स वो इज इक्वल टू वन की होती है, ठीक है। सॉरी ये ज़्यादा ऊपर चला गया, मैं इसे थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो सके जी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो <clears throat> हमारे पास इसकी पावर ज़ीरो बनेगी ना तो वो बन जाएगा वन, इसकी पावर भी ज़ीरो बनेगी तो वो किसी भी चीज़ की पावर ज़ीरो वो इज इक्वल टू वन होती है, वो जो मर्ज़ी हो, ठीक है। फिर अगर हम यहाँ पे के इज इक्वल टू ज़ीरो मतलब रो टू में ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो प्लस वन वन, फिर वन रह जाएगा। के प्लस वन माइनस टू की पावर में है ना, तो ज़ीरो प्लस वन तो वो वन पावर रह जाएगा, तो माइनस टू वैसे का वैसे। इसी तरह से नीचे वाले भी वैल्यूज़ आ जाती हैं, ठीक है। फिर स्टूडेंट हमारे पास जो भी मैट्रिक्स बनेगा हमने क्या करना है, इसको रिड्यूस इचलॉन फॉर्म में लेके जाना है, सॉरी इचलॉन फॉर्म में लेके जाना है। तो इचलॉन फॉर्म में लेके जाने के लिए आपको पता है कि हमने इस वन की मदद से जो नीचे वाले जो सॉरी ये जो हमारे पास ये वाला वन नज़र आ रहा है ना आपको, इसकी मदद से ये दोनों ज़ीरो बनाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं थर्ड मैट्रिक्स के अंदर जाके बन चुके हैं। अब आपने क्या करना है, अब आपने इनको मज़ीद लेके जाना है रैंक के प्रोसेस तक। तो अब आपने उस थ्री की मदद से उसको भी ज़ीरो बनाना है। फिर उसके बाद जब आप इसे देखेंगे कि ये लास्ट नंबर भी सारा ज़ीरो नहीं हुआ, ठीक है, ये वाला नंबर भी ज़ीरो नहीं हुआ, क्योंकि अगर किसी भी रो में मुकम्मल तौर पे आंसर ज़ीरो ज़ीरो हो जाए तो वो उसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो बनता है। तो इसका ज़ाहिर सी बात है सारे ज़ीरो नहीं हुए तो डिटर्मिनेंट भी ज़ीरो नहीं होगा। लिहाजा ये हमारे पास जो है एक तो लीनियरली इंडिपेंडेंट शो हो चुके हैं, दूसरा ये इन्वर्टिबल भी हमारे पास है, ठीक है। तो अगर हमारे पास ये नॉट इन्वर्टिबल होता तो उसका मतलब होना था कि जो हमने टेस्ट लिया है वो लीनियरली डिपेंडेंट होना था, ठीक है। उसका आंसर जब सिफर होना था तो हमने कहना था ये डिपेंडेंट होने थे हमारे पास, ठीक है। मतलब कि हम उसे कह सकते थे कि वो इन्वर्टिबल भी नहीं होगा कब, जब वो आपके पास सिंगुलर होगा। Let's see हम इसको अनदर एक्टिविटीज़ करते हैं जी। उसने नेक्स्ट भी उसने वेरीफाई करने के लिए दे दिया जी टू की पावर के माइनस वन की पावर के और ज़ीरो की पावर के, that is a linearly independent. तो स्टूडेंट मैं आप लोगों से कंसेप्ट शेयर कर चुका हूँ कि आपने क्या करना है, एक दफ़ा इसको सिंपल, एक दफ़ा वन और एक दफ़ा के प्लस वन और एक दफ़ा के प्लस टू के लिए चेक करना है। <coughs> चेक करने के बाद फिर आपने इसको बता देना है। यहाँ पे उसने सिर्फ यही बताया कि लीनियर डिफरेंट जो डिफरेंस इक्वेशन बनेगी ना उनकी ए नॉट वाई के जो भी हमारे पास बनेगा इज इक्वल टू जब के आ जाएगा, जब ज़ीरो आ जाता होता है तो वो हमारे पास होमोजेनस होती है, जब वो ज़ीरो नहीं आता तो वो हमारे पास नॉन होमोजेनस इक्वेशन होती हैं, जो कि आपको यहाँ पे नज़र भी आ रहा है, वो हमारे पास नॉन होमोजेनस के लिए होती हैं, ठीक है। जिनका इक्वल टू ज़ीरो बनता है वो हमारे पास होमोजेनस होती हैं, जिनका इक्वल टू ज़ीरो नहीं बनता वो हमारे पास नॉन होमोजेनस के नाम से जानी जाती हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट भी हमारे पास वही क्वेश्चन हमारे पास है जी कि आपने डिफरेंस इक्वेशन बनाना है सिग्नल का, लाइक सी आपके पास अगर कोई इक्वेशन दी गई हो, ठीक है। लेकिन इसमें उसने थोड़ा सा ये कहा है कि आपके पास ये जो A naught A N A three जो मैंने ऊपर मसावत बताई थी, ये हमारे पास फिल्टर कोएफिशिएंट के होते हैं, ठीक है। ये हमारे पास जेड टी को लीड कर रहे होते हैं, <coughs> ठीक है। और जो लास्ट में जेड के था इज इक्वल टू वाला, उसी से हम होमोजेनस और नॉन होमोजेनस के बारे में बात करते हैं। अगर वो ज़ीरो है तो वो होमोजेनस हो जाएगा, अदरवाइज़ वो नॉन होमोजेनस होगा। Let's see उसने जो नीचे एग्जांपल बनाई हुई है जिसमें तस्वीर में नज़र आ रही है, तो ये आपके पास उस अकॉर्डिंग टू किस क्वेश्चन के वैल्यूज़ हैं। अगर आप उसे वन लेते हैं, टू लेते हैं, थ्री लेते हैं, तो उसके according value up and down होती हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो ये देखें उसका आंसर बनाया था जिसमें के is equal to one, फिर उसको टू थ्री फोर पुट करते गए, उसके अकॉर्डिंग फिर यहाँ पे वैल्यू बनती गई और उनके आंसर चेंज होते गए। तो <coughs> स्टूडेंट नेक्स्ट मैं आपसे जो है इसमें आपने लो पास फिल्टर और हाई पास फिल्टर को भी यहाँ पे देख लेना है। इसने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया, जैसे कि उसमें जो वन है वो हमारे पास लोअर पास फिल्टर जो आपको नज़र आ रहा था, ठीक है। तो अब स्टूडेंट्स अगर हम बात करें यहाँ पे, ठीक है, कि जो solution of a homogeneous difference equations की अगर हम बात करें obtained from y is equal to k to r की पावर के, और हमारे पास some solution of this equation हमें इक्वेशन दी हुई है जी y k plus three minus two y k plus two minus five y k plus one plus six y k is equal to ज़ीरो फॉर ऑल के। अब स्टूडेंट्स हमने के के अकॉर्डिंगली इसको सॉल्व करना है, इज़ इक्वल टू ज़ीरो है। तो अब देखिए y प्लस थ्री, तो स्टूडेंट्स हमें पता है हमने सबसे पहले इसको लीनियरली हमने y k plus is equal to हमें पता है ये आर की पावर के के है, तो हम अगर आर की पावर के लें तो के प्लस थ्री का मतलब होता है कि हम उसको आर की पावर के और आर की पावर थ्री लिख सकते हैं। यानी कि अगर आर की पावर के प्लस थ्री है ना, तो हम उसे जब अलग अलग लिख सकते हैं तो हम आर की पावर के और सॉरी are की पावर थ्री हम उसे इस तरह से लिख सकते हैं, जो कि उसने पहले अलग अलग बनाया है, फिर उसमें से आर की पावर के तमाम में आ रहा था, k plus two, k plus one, इन तमाम में आर की पावर के आ रहा था, तो वो उसने कॉमन ले लिया। <coughs> बाकी जो आपके पास नंबर बचे थे स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको ये वाला पोर्शन नज़र आ रहा है, जो बाकी बचे थे यहाँ पे पॉइंट are के थ्री वाले की जगह पे उसके साथ कोएफिशिएंट वन था, आर के स्क्वायर वाले के साथ माइनस टू था, फिर आर के साथ फाइव था और साथ में जो कांस्टेंट नंबर था उसने उसको लास्ट पे लिख दिया, ठीक है। फिर स्टूडेंट्स आपको पता है हम यहाँ पे वो नंबर लेते होते हैं, इसको सॉल्व कैसे करते होते हैं, मैं <coughs> ये साइंटिफिक डिवीज़न का मेथड होता है, आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा, मैं आपको दोबारा से रिमाइंड करवा देता हूँ कि फर्स्ट एलिमेंट को वैसे उतार लेते होते हैं। ये हमारे पास तब इस्तेमाल होता होता है जब आपके पास पावर तीन आ जाती है। अगर पावर दो हो तो फिर क्वाड्रेटिक जो है ना फैक्टराइजेशन का मेथड भी आप अप्लाई कर सकते होते हैं। तो <coughs> सबसे पहले हम इसको ऐसा नंबर ढूंढते होते हैं जो कि यहाँ पे वन ढूंढा हुआ है, जिसकी मदद से हम इसको सॉल्व करें और लास्ट पे आंसर ज़ीरो हो जाए, तो वो उसका क्या होता है, फैक्टर होता है। तो वो एक फैक्टर तो आपको यहाँ से मिल जाता है। जब आपको यहाँ से मिल जाता है और आपके पास जो बाकी चीज़ बचती है, जैसे हम कोएफिशिएंट का नाम देते होते हैं, इसको दोबारा से ये देखिए हमने पहले एक्स की आर के तीन था, अब हमने आर को एज एक्स के तौर पे लेके ना सॉल्व करने की कोशिश की है, और फिर जो बचती चीज़ है ना वो एक्स के स्क्वायर और एक्स माइनस का और ये माइनस का सिक्स, अब इसके दोबारा से जो है वो पेयर बना <coughs> बना लिए जाएंगे, ठीक है। तो ये तो बच्चों का काम है जी पेयर बनाना, छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं। तो यकीनन आपके पास इसके ये कुछ फैक्टराइजेशन के पार्ट बन जाते हैं, ठीक हो गया। तो यहाँ से हमें R one, R two, R three की जब वैल्यूज़ मिल जाती हैं स्टूडेंट्स, तो हम फिर उसमें आर वन, are to की जगह पे अगर वैल्यूज़ को पुट कर दें, पुट करने के बाद अगर हम उन तमाम तर चीज़ों को सॉल्व करके देखें और आंसर बन जाए हमारे पास इज़ इक्वल टू ज़ीरो, तो हम कहते होते हैं जी कि ये हमारे पास जो है जनरली सोल्यूशन के लिए हम अगर हम इसको देख लें तो ये हमारे पास लीनियर हो या आपके पास इंडिपेंडेंट हो, तो इस तरह से हम उनको टोटली सॉल्व कर देते हैं। अगर हम इनका जनरल सोल्यूशन लिखें तो हम उनके जनरल सोल्यूशन को फिर इस तरह से लिखते होते हैं कि जितना भी हमारे पास ये जो ऑक्सिलरी हमारे पास इक्वेशन थी तो इनका इक्वल टू हमारे पास क्या आ रहा है, <coughs> ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। और if and only if r is auxiliary root जो है अब स्टूडेंट इसमें हमारे पास क्या होता है कि अगर रूट में हमारे पास रिपीटेड हो या फिर कम्प्लेक्स नंबर आ जाते हैं। कम्प्लेक्स नंबर आप समझते हैं जिसमें हमारे पास आयोटा आ जाता होता है, ठीक है। और जब इस तरह की चीज़ आती है ना तो स्टूडेंट उसमें हम आपके ये जो इक्वेशन हमने जनरल फॉर्म में ली हुई ना, यहाँ पर साइन और कॉस भी शो हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या शो हो जाएंगे, साइन और कॉस। कब? जब आपके रूट कम्प्लेक्स रूट बनेंगे तो, ठीक है। तो नेक्स्ट उसने हमारे पास एक solution set of the linear differential equation के बारे में कहा है कि अगर A one A two are the mapping कर रहे हैं जो एस टू एस तक और वाई के के अंदर, तो इसमें जो डब्ल्यू के जो है Y K plus N A one Y K plus N minus one, इस तरह से sequence up to so one Y K K तक। अब अगर हम इसको चेक करें लीनियर ट्रांसमिशन को स्टूडेंट्स, तो अगर हम इक्वल टू होमोजेनस कहेंगे जब इक्वल टू ज़ीरो है, और जब ये ज़ीरो है तो ये कर्नल टी के होते हैं, जिसे हम लीनियरली कम्बिनेशन में कहते होते हैं कि ये हमारे पास हम अपना ज़ीरो लेके आते हैं। और अगर ए की पावर एन जो है ज़ीरो नहीं होती तो फिर इसका मतलब है कोई आंसर आएगा, जिसे हम नॉन होमोजेनस का सोल्यूशन भी कहते हैं, और ये यूनिक सोल्यूशन होते हैं। जब इक्वल टू ज़ीरो नहीं ना होता तो इनके सोल्यूशन यूनिक होते हैं। आपका थ्योरम भी यही बता रहा था आगे वाला कि अगर वो इक्वल टू ज़ीरो नहीं है तो वो यूनिक होते हैं, और जो उनका आंसर ज़ीरो होता है उन्हें हम खुद लेट कर रहे होते हैं एस या टी के हिसाब से। होमोजेनस वालों को उनके आंसर आर्बिट्रेरी होते हैं। आपने बस इनका थ्योरम ध्यान में रखना है, बाकी आपको यहाँ पे कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखें जिनका आंसर सिफर शो हो रहा होगा वो आपने होमोजेनस के नाम से जानना है, ठीक है। और ये नंबर आर्बिट्रेरी होते हैं, उनकी बहुत सी वैल्यू होती हैं और ये यूनिक नहीं होते हैं। इन चीज़ों को बस आपने एम सी क्यूज़ के लिए ध्यान में रखना है, राइट। तो नेक्स्ट मैं आप लोगों को एक और क्वेश्चन जो है लेके आता हूँ, find the basis for all solution set. तो Y K plus three minus two K जो तो स्टूडेंट्स हमने इसको जनरली जो है it is difficult to identify the directly signal जो है स्पेस के, लेकिन इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास थ्योरम मौजूद होते हैं जी। हम जैसे स्पेस एग्जैक्टली थ्री डिमेंशनल के बेसिस के थ्योरम को बात अगर करें, जिसमें हम माइनस वन की पावर के इस तरह का हमने ऊपर ऑलरेडी इस तरह का क्वेश्चन भी किया था, जिसमें हमने उनको के लिया, फिर के प्लस वन, फिर के प्लस टू, उनके हमने क्या किए, फिर उनके कोएफिशिएंट उतारे, फिर वहाँ से हमने डिटर्मिनेंट को देखा। डिटर्मिनेंट में हमने उसे इन्वर्टिबल, इन्वर्टिबल या फिर वो इंडिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट है, वहाँ से उनकी यूनिक वैल्यू के बारे में पता चल जाता है, ठीक है। नॉन होमोजेनियस के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इक्वल टू ज़ीरो नहीं होते, ठीक है, और ये इन्वर्टिबल भी होते हैं, ठीक है। इन्वर्टिबल का मतलब होता है कि इनका जो डिटर्मिनेंट है वो ज़ीरो नहीं होता। बार बार वही चीज़ें बता रहा हूँ कि A X is equal to zero जो है ये आपके इस मैपिंग को सेटिस्फाई करवा रहे होते हैं, इनमें लीनियर ट्रांसमिशन जो है वो होती है, ठीक है। तो एग्जांपल नेक्स्ट जो है वो हमारे पास ये है कि Y K is equal to K square satisfy the difference equation. हमारे पास इक्वेशन दी गई है, then find the description for all the solution of this equation. तो स्टूडेंट यहाँ पे देखें अगर आपको कि उसने क्या किया है, K square for Y K, Y K की जगह पे उसने <coughs> के स्क्वायर लिया है, वाई के की जगह पे उसने स्टूडेंट्स क्या लिया है, के का स्क्वायर। अब वाई के के प्लस टू था तो वो क्या बन गया, के प्लस टू का स्क्वायर। अब के प्लस वन था तो के प्लस वन का स्क्वायर, इस तरह से थ्री के। फिर इनका स्क्वायर ओपन करेंगे, ए की दो प्लस बी की दो, एंड इसको सॉल्व करेंगे। डेफिनेटली आपके पास प्लस माइनस करने के बाद माइनस का फोर के आंसर आ रहा है, ठीक है। सो के स्क्वायर जो है ना, जो नेक्स्ट स्टेप को जब हम सॉल्व करते हैं होमोजेनियसली इक्वेशन के लिए, अगर हम इसे इक्वल टू ज़ीरो रखते हुए सॉल्व करते हैं तो फिर वही बात मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है <coughs> कि उसने यहाँ पे आर के साथ ऑक्सिलरी इक्वेशन को बनाने की कोशिश की है कि ये आर का क्यूब है, चूँकि के प्लस टू है तो वो आर का स्क्वायर है, माइनस फोर वाई के है तो वो आर की पावर वन है, प्लस थ्री वाई के, यानी कि वाई के इक्वल टू उसने आर को लेट करके यहाँ पे अगेन ऑक्सिलरी इक्वेशन को बनाया। और फिर स्टूडेंट इसके बाद आर का स्क्वायर है तो पेयरिंग बन रही थी, इसमें फैक्टराइज करेंगे, जोड़े बनाएंगे, जोड़े बनाने के बाद इसको जीरो रखेंगे तो आर के टू रूट आ रहे हैं, एक आ रहा है वन और एक आ रहा है टू। तो स्टूडेंट्स ये जो रूट आ रहे हैं ये आपके पास कम्प्लेक्स नहीं है। अगर ये कम्प्लेक्स नहीं है हम इसे कह सकते हैं <coughs> कि ऑब्वियसली ये not multiple to each other, ये एक दूसरे का मल्टीपल भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। या फिर हम स्टूडेंट इस तरह से कह सकते हैं कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, जिसे हम कॉस्टिटी जो है ना टेस्ट के मुताबिक हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो थ्योरम हमारे पास था जिसमें ये चूँकि दो आंसर आए हैं तो ये बेस टू के हैं, टू डिमेंशनल के हैं, जिसमें थ्री की पावर के और वन की पावर के, ठीक है। चूँकि ये आर के थे और आर इज इक्वल टू जो था वो वाई की पावर के या वाई के था, ठीक है। तो इस तरह से हम इनको जो है के स्क्वायर सी वन वन की पावर के प्लस सी टू थ्री की पावर के, इसके अकॉर्डिंग थ्योरमली हम इसको लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट मैं अगर आपसे क्वेश्चन की तरफ आऊँ तो जिसमें आपने उसने कहा जी write the difference equation in the first order. तो फर्स्ट ऑर्डर में लिखने के लिए आपको क्या कहा गया है कि आपके पास वाई के गिवन है, आपने वाई के प्लस वन के फॉर्म में जस्ट शो करवाना है और कुछ भी नहीं करना होता। तो ये तो आपके पास वाई के का जनरल फार्मूला स्टूडेंट आपको नज़र आ रहा है ना कि वाई के, वाई के प्लस वन, वाई के प्लस टू। आपने क्या करना है, आपने इसकी फार्मूले के अकॉर्डिंग, इस पैटर्न के अकॉर्डिंग आपने उस इक्वेशन को यहाँ पे लेके आना है। Let's see मैं आपको यहाँ पे कहूँ तो ये देखें वाई के प्लस थ्री था ना, तो वाई के प्लस थ्री को अगर मैं इक्वल टू करूँ तो क्या होगा, ये आपके पास इक्वेशन ऊपर चले गई, मैं इसे थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जी। तो यहाँ पे देखिए अगर मैं वाई के प्लस थ्री के लिए मसावत रखूँ ना तो ये सारी चीज़ें ना इक्वल के दूसरी तरफ जाके नेगेटिव वाली पॉजिटिव और पॉजिटिव वाली नेगेटिव हो जाएंगे, जो कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। फिर वाई के प्लस थ्री का जो मैंने आंसर निकाला है, फिर मैं इसके अकॉर्डिंग अगर लिखूँ ना वाई के प्लस वन, तो वाई के प्लस वन में मेरे पास वाई के वाला पोर्शन यहाँ पे नहीं है, उसकी जगह पे ज़ीरो आ जाएगा। वाई के प्लस वन का है, के प्लस टू का नहीं है तो वो ज़ीरो हो जाएगा। इस वाले टर्म में पहले दो ज़ीरो हो जाएंगे, वाई के प्लस टू का है, और इस वाले में मेरे पास पूरी की पूरी मसावत गिवन है।
वन के वाले भी है, के प्लस वन वाला आंसर भी है और के प्लस टू वाला आंसर भी है। फिर स्टूडेंट मैंने इन्हीं से क्या करना है, कोएफिशिएंट कंपेयरिंग करनी होती है। कोएफिशिएंट कंपेयरिंग से मैंने मैट्रिक्स बनाना है और मैट्रिक्स के बाद मैं आपको बता सकता हूँ कि ये जो मैट्रिक्स मेरे पास बना है ना, ये के प्लस वन का मैट्रिक्स होता है। ठीक है, बस हमने यही इसका फर्स्ट ऑर्डर निकालना था। नेक्स्ट उसने जो है वो उसके जो जनरल फॉर्म है वाई के प्लस वन की जो होल के लिए हम बना सकते हैं वो लिखी हुई है। लेट नेक्स्ट जो एग्जांपल स्टूडेंट उसने हमें दी हुई है टू की पावर के, थ्री की पावर के, साइन के टी, और उसने कहा है जी कि that are the solution of that equation. आपने शो करना है इनके सिग्नल्स को बेसिस के हिसाब से for all the solution of the difference equation. तो स्टूडेंट हमने क्या करना है, कसरूती मैट्रिक्स हमने बना लेना है। हमें पता है कि टू के बहुत ही आसान क्वेश्चन है जी आपका ये वाला भी, ये आपका पहली टर्म की रो है, फिर आपने इसमें के प्लस वन के हिसाब से रो बनानी है, फिर आपने के प्लस टू के हिसाब से रो बनानी है। फिर आपको पता है कि हम के इज इक्वल टू ज़ीरो लेते होते हैं, फिर जब हम इसे के इज इक्वल टू ज़ीरो लेंगे तो ज़ाहिर सी बात है उसमें के की पावर ज़ीरो होने से टू की power zero is equal to one. फिर के is equal to zero put करेंगे तो साइन ज़ीरो पे क्या होता है, <coughs> ज़ीरो होता है। नेक्स्ट पोर्शन आपका क्या बन जाएगा, ज़ीरो बन जाएगा। फिर अगर हम यहाँ पे देखें कॉस ज़ीरो वन होता है तो थ्री की पावर ज़ीरो हम ले रहे हैं तो वो वन है, तो जिस तरह से हमारे पास वो वन बन जाता है। इस तरह से नीचे वाले भी उठा लूँ, फ़र्ज़ करें मैं अगर इसकी ही वैल्यू को उठा के देखूँ तो मेरे पास क्या बन जाएगा, मेरे पास यहाँ पे ये बनेगा कि मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि अगर यहाँ पे के इक्वल टू ज़ीरो पुट करूँगा तो ये ज़ीरो होने से टू पाई ओवर टू रह जाएगा, तो टू से टू कैंसिल होने से साइन पाई, साइन पाई जो है वो ज़ीरो होता है और ज़ीरो जिससे भी मल्टीपल होगा तो आंसर फिर भी क्या होगा, ज़ीरो ही शो होगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, फिर हमने क्या करना होता है, इसको रिड्यूस एचेलॉन फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है। फिर रिड्यूस एचेलॉन फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, डेफिनेटली हमने क्या करना है, हमने देखा तो ये इक्वल टू सारे ज़ीरो नहीं हो रहे, सो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हमारे पास इन्वर्टिबल है at k is equal to zero. So ये लीनियरली इंडिपेंडेंट भी है because that, और इसका जो आंसर जो है वो डिपेंडेंट नहीं है, चूँकि ज़ीरो होता तो डिपेंडेंट होना था, तो लिहाजा हम यहाँ पे कह सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू बेस थ्योरम हमने इसको शो करवा दिया कि ये हमारे पास इन्वर्टिबल भी है। नेक्स्ट स्टूडेंट इसकी एग्जांपल है, बहुत ही आसान एग्जांपल है, मैं आपको बता चुका हूँ कि आपने इनके पहले जो कसरूती जो है थ्योरम उसके अकॉर्डिंगली आपने इनको पहले मैट्रिक्स में लिखना है, फिर के इक्वल टू ज़ीरो करते हुए मैट्रिक्स बनाना है, फिर वहाँ से देखना है कि ये इन्वर्टिबल है या नहीं है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप इनको खुद करके देखिएगा, अगर ना हो तो फिर आप मुझसे बता दीजिएगा।